सब्सक्राइब कीजिए एस Electrical चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही इलेक्ट्रिकल वीडियोस देखने के लिए। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नयन, आप देख रहे हैं एस Electrical. तो मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपका जो इन्वर्टर का फ्रंट स्विच रहता है वो कैसे काम करता है और उसका सर्किट के diagram के साथ मैं आपको दिखा भी दूंगा। तो ये जो आपका इन्वर्टर है, ये जो है Luminous L V B X eight seven five V है। इसके बारे में पहले भी मैंने बहुत सारा वीडियो बना के रखा हूँ। अगर आप वो सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी मैं जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से आप देख सकते हैं। तो जो लोग वहाँ का माइक्रो कंट्रोल का इन्फॉर्मेशन वीडियो देख चुके हैं तो उनको समझने में काफ़ी आसानी होगा कि तभी मैंने भी बताया था जो उसका सिक्स नंबर पिन पे स्विच का कनेक्शन इन होता है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या इन होता है इसके बारे में मैंने नहीं बताया था, तो अभी मैं बता दूँ। ये जो है जैसे कि आपका कनेक्टर देख पा रहे होंगे, स्विच का नहीं बात कर रहा हूँ, जो स्विच का कनेक्टर लगता है जहाँ पे वहाँ का बात कर रहा हूँ। जो वहाँ पे देख पा रहे होंगे सबसे पहले वहाँ के ऊपर होगा ट्वेल्व वोल्ट लिखा हुआ, प्लस ट्वेल्व वोल्ट, उसके बाद होगा ग्राउंड, उसके बाद होगा एस डब्ल्यू यानी कि स्विच। तो ये जो है आपको दिखा दें, ये जो एस डब्ल्यू है वहाँ से एक रेजिस्टेंस है जिसका लोकेशन है आर इलेवन, और एक जो ग्राउंड है उसका सामने भी एक रेजिस्टेंस होगा जिसका लोकेशन होगा आर फोर्टी वन। इस दोनों रेजिस्टेंस को सीरीज करके दो जंपर लगाए गए हैं, जंपर वायर जे नाइनटीन और जे थर्टी टू। इस दोनों के बाद जो है डायरेक्टली सिक्स नंबर पिन पे आपका जो है कनेक्शन जाता है। तो ये जो रेजिस्टेंस है ये है four seven zero one, S M D में पैकेज में यही नंबर लिखा होगा फोर सेवन ज़ीरो वन, यानी कि ये जो है फोर के सेवन का रेजिस्टेंस है, यानी कि फोर पॉइंट सेवन भी आप कह सकते हैं, फोर पॉइंट सेवन के का जो है रेजिस्टेंस है। अगर कभी भी आपका जो है एस एम डी पैकेज में है इन्वर्टर जल जाए या फिर जैसे कि अभी पिक्चर में दिखा रहा हूँ ऐसे काला हो जाए और जो है आप ना देख पाए कि इसमें कितना नंबर है, तो इस diagram को फॉलो करके सेम ऐसे ही आपको जो है कनेक्शन कर सकते हैं। एस एम डी में जो है डिस्टेंस ना मिला तो आप किसी और तरह जो है रेजिस्टेंस लगा सकते हैं, हाफ वाट क्वार्टर का भी रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। तो ऐसे ही सेम वैल्यू का रेजिस्टेंस लगाएगा तो आपका काम हो जाएगा। तो ये कैसे काम करते हैं तो पहले बता दूं, ये जो यहाँ पे जो बारह वोल्ट लिखा है ये आपका जो है बैटरी से डायरेक्टली यहाँ पे वोल्टेज आता है। आपके बैटरी में तकरीबन साढ़े दस के ऊपर वोल्टेज रहना चाहिए, यानी कि जो भी आपका यहाँ पे बैटरी का वोल्टेज होगा वो यहाँ पे डायरेक्टली आएगा। और जब आप जो है फ्रंट का स्विच प्रेस करेंगे तो क्या होगा, ये बारह वोल्ट आपके इस एस डब्ल्यू में शॉर्ट हो जाएगा, यानी कि ये एस डब्ल्यू बन गया अभी बारह वोल्ट, ठीक है। तो ये बारह वोल्ट बन जाता है, तो बारह वोल्ट फोर के सेवन रेजिस्टेंस के साथ और यहाँ का जो है ग्राउंड फोर के सेवन रेजिस्टेंस के साथ दोनों सीरीज होके जो है यहाँ पे क्या होता है, आधा वोल्टेज निकलता है।
जितना भी आपका बैटरी का वोल्टेज होगा उससे आधा वोल्टेज आपका जो है निकलेगा यहाँ पे। तो यानी कि अगर मान लीजिए आपको बैटरी में होगा ग्यारह वोल्ट तो यहाँ पे मिलेगा साढ़े पाँच वोल्ट। अगर यहाँ पे आपके बैटरी पे होगा तेरह वोल्ट तो यहाँ पे मिलेगा साढ़े छः वोल्ट। अगर बैटरी में हुआ बारह वोल्ट तो यहाँ पे मिलेगा छः वोल्ट। तो उस छः वोल्ट जो है सीधा, क्योंकि जो जंपर है इसके वजह से सीधा जो है छः नंबर पे वही छः वोल्ट ही पहुँचेगा, यानी कि जो बैटरी का वोल्टेज होगा उसके आधा वोल्टेज वहाँ पे पहुँचेगा और ये जो है माइक्रो कंट्रोलर ऑन कंडीशन में आ जाएगा, यानी कि ऑन हो जाएगा। और अगर आप इस स्विच का कनेक्शन छोड़ देंगे तो क्या होगा, इसके साथ ग्राउंड लगने लगा होने के कारण कोई भी जो है सिग्नल नहीं पहुंचेगा, वोल्टेज नहीं पहुंचेगा और आपका जो है micro controller off off place में चला जाएगा, यानी कि ऑफ हो जाएगा। तो ऐसे ही जो है इसका स्विच का सारा सेटअप काम करता है। तो ये तो था थ्योरी। अब अभी मैं जो है एक बार आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ।
तो थियोरिकली तो मैंने दिखा दिया, अब प्रैक्टिकली मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो है हमारा ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी, ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी है ये। तो सबसे पहले तो हम लेंगे अपना मल्टीमीटर और इसको जो है मैंने डीसी मोड में सेट कर दिया। और अब हम जो है इसका एक प्रॉप जो है ब्लैक वाला नेगेटिव में लगा देंगे और पॉजिटिव में लगा के देखिए यहाँ पे अभी 12 वोल्ट आ रहे हैं। तो अब हम लेंगे ये जो हमारा फोर के सेवन यानी कि फोर पॉइंट सेवन के का रेजिस्टेंस है, वहाँ से हम जो है दो रेजिस्टेंस निकाल लेंगे और अब ये दो रेजिस्टेंस को हम लोग जो है सीरीज में ज्वाइन कर देंगे। और अभी जो है इसको एक नेगेटिव में और एक प्रॉप पॉजिटिव में लगा देंगे। और अभी जो इसके बीच वाले कनेक्शन पे हम लेंगे वही हमारे माइक्रो कंट्रोलर को मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं सिक्स वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है। ऐसे ही सेम जो है यहाँ पे वोल्टेज जाता है। अगर यहाँ पे मान लीजिए आपका सिक्स वोल्ट ना मिले, पाँच वोल्ट भी मिले तो भी आपका ऐसे जो है ऑन होगा। अगर उससे बहुत ज़्यादा कम मिले तो ये जो है ये रेजिस्टेंस ख़राब है, तो आपको जो है ये रेजिस्टेंस बदल देना होगा। तो ऐसे ही जो है स्विच काम करता है।
लेकिन बहुत लोग अगर सोचते हैं कि मैंने जो है यहाँ पे जंपर का कनेक्शन भी क्यों लिख दिया, तो मैं बता दूँ, कमेंट आया था कि मैं जो है कनेक्शन देता हूँ वो डायरेक्टली वहाँ पे नहीं जाता, यानी कि मैं अगर इतना बता देता तो उससे आपका इजी उतना अच्छा नहीं होता, तो इसलिए मैंने समझा जंपर का भी जो है कनेक्शन दे देता हूँ। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, कुछ सवाल या सुझाव हो तो मुझे कमेंट कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। धन्यवाद।